बेटा किसी एक सपने को पूरा करने के लिए आपको हजार सपने छोड़ने पड़ेंगे। मैं अपनी बात बताता हूं, मैं चाहता था बेटा बढ़िया क्रिकेटर बनूं, बढ़िया। जब मैं आपकी उम्र का था या आपसे कम उम्र का था, 15 16 17 साल का, तो भाई साहब मेरी और सचिन में बढ़िया कंपटीशन था, या तो टीम में वो आएगा या मैं आऊंगा। फिर उसका लेटर आया कि भाई देख तू तो CA भी बन सकता है, मेरे से तो टेंथ में नहीं हो रहा। आपको पता सचिन टेंथ में फेल हो गया था, देख ले। मैंने कहा जा सचिन जी ले अपनी जिंदगी, मैं CA में आ गया। मैं सही बता रहा हूं, सपने सबके होते हैं, किसके सपने नहीं होते। मैं बहुत अच्छा क्रिकेटर बनना चाहता था और पूरा ध्यान उसी पे, 8 से 10 घंटे खेलता था मैं। जब और बरसात हो रही हो तो ड्यूज बॉल में छेद करके छत से लटका के नॉक करता था। सारे बवाल किए, लेकिन घर में तो खैर कोई मतलब नहीं, मोहल्ले में भी किसी नहीं माना ये खेल सकता है, हमारी टीम वाले नहीं मानते थे। बताओ टैलेंट के लोग कदर ही नहीं है, साले मैच नहीं खिलाते थे। तो हमें लगा कि जब मोहल्ले के मैच में नहीं खेल पा रहे हैं तो इंडियन टीम तो अभी सफर लंबा है। इसी बीच बापू ने ऑफर दिया दिल्ली जाएगा, हमने कहा जाऊंगा। यहां भी मैं बैट बॉल सब लेकर आया, किताबें नहीं लेकर आया मैं, बैट बॉल किट सब लेकर आ गया मैं दिल्ली। और पहाड़गंज में जानबूझ कर रहा क्योंकि उसके बगल में करनैल सिंह स्टेडियम है। मैं करनैल सिंह स्टेडियम में गया, मेरी उम्र थी 20 साल, वहां 16 साल के बच्चे ऐसी बैटिंग कर रहे थे जैसा मैं 20 साल में सोच भी नहीं सकता था। मैंने कहा भाई गैप बहुत है इफिशियंसी में, क्योंकि ये बच्चे वो थे जो कोच के अंदर खेल रहे थे लगातार, हम लोग तो जंगल के फूल थे, खुद से देख के जो समझ आया सो आया। तो फिर मैंने उस डिसाइड कर लिया कि नहीं भाई साहब क्रिकेट तो इस जन्म में नहीं होगा, अगले जन्म मुझे क्रिकेटर ही कीजो, इस जन्म में तो पॉसिबल नहीं है। उसी दिन मैंने बैट बॉल किसी को दे दिया और किताबें खरीद ली। तो एक सपना बेटा मारना ही पड़ता है, ये कई सपने मारने पड़ते हैं किसी एक सपने को पूरा करने के लिए। ये हमारी कहानी नहीं है, हमारे जैसे हजारों लोगों की अधूरी कहानियां हैं, तब एक कहानी पूरी होती है। मैं कहता हूं 10 अधूरी कहानी करने से अच्छा है एक कहानी तो पूरी कर लीजिए बेटा। तो मैंने कहा भाई CA करेंगे और फिर सब कट करके, मैं कुछ नहीं किया, मैंने 8 घंटे जो खेलता था ना बेटा और 4 घंटे पढ़ता था, तो मैंने 8 घंटे खेल को भी शामिल कर लिया, 8 और 4 12। एक क्षण के लिए मुझे नहीं लगा कि मैं फेल करूंगा।